नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, आज मैं HP LT commission 2021 की तैयारियां जो विद्यार्थी कर रहे हैं उनके लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो लेके आया हूं। इस वाली वीडियो में हमने लगभग 50 प्रश्नों को रखा है और ये 50 प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न हैं जो आपकी परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी साबित हो सकते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को अंत तक देखिए जो भी आप तैयारियां कर रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रखे गए हैं। और साथ ही साथ आप हमेशा से जानते हैं कि Hindi sahitya warta चैनल में आपको जो भी प्रश्न मिलते हैं बहुत ही ऑथेंटिक और पूरी व्याख्या के सहित हम रखने की कोशिश करते हैं कि आपको जिस प्रश्न में व्याख्या की ज़रूरत है उसको व्याख्यायित किया जाए। तो चलिए आज के इस लेक्चर की शुरुआत करते हैं। और इसके साथ ही साथ दोस्तों, अगर आप भी LT Commission या एल टी पी जी टी हिंदी की तैयारियां कर रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर हमें अपना जो मैसेज छोड़ सकते हैं। और अगर आप हमारे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप व्हाट्सएप जो हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर हमने दिया है उससे भी आप हमसे सीधा जुड़ सकते हैं। मैं टीचमिंट में एक सिल्वर एजुकेटर के तौर पर भी हूं और वहां पर LT commission, PGT and LT TET Hindi से संबंधित कोई भी एग्ज़ाम की अगर आप तैयारियां करना चाहते हैं तो आप हमें वहां पर मैसेज कर सकते हैं और अपना तैयारियों को और ज़्यादा मजबूती प्रदान कर सकते हैं। तो चलिए अब बिना देर किए शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। और सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर प्रश्न संख्या एक। तो पहला प्रश्न रखा गया है, असंगत कथन बताइए। तो इस प्रश्न का उत्तर आपने देना है कि असंगत कथन कौन सा है। तो इस तरीके के प्रश्न हालांकि आपको जो आपकी LT Commission की परीक्षा है पूछे कम जाते हैं, लेकिन फिर भी LT Commission में आप देखते हैं कि लगातार इसका जो प्रारूप है थोड़ा सा चेंज होता रहता है। तो किस तरीके से प्रश्न पूछा जाए ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट है। यहाँ पर हमने प्रश्न रखा गया है कि असंगत कथन आपने बताना है, तीन चार आपको कथन दिए गए हैं। सबसे पहला है देखिए, भाषा व्यष्टिगत संपत्ति है। तो देखिए भाषा से रिलेटेड प्रश्न भी आपके पूछे जाते हैं, चाहे वो भाषा के प्रकार हो गए, भाषा के तत्व हो गए, भाषा की विशेषताएं हो गई, या फिर हिंदी भाषा की जो संवैधानिक स्थिति है उसको लेकर के, या फिर भाषा के जो विकास क्रम, यहाँ से प्रश्न आपको डेफिनेटली पूछा जाता है। तो इसको आपने ध्यान रखना है। पहला प्रश्न हमें भाषा की विशेषता से रखा गया है। यहाँ पर पूछा गया है कि भाषा जो है वो व्यष्टिगत संपत्ति है, तो ये कथन गलत है, क्योंकि भाषा जो है वो कभी भी व्यक्तिगत एक व्यक्ति की संपत्ति नहीं हो सकती, ये जो एक सामाजिक संपत्ति के तौर पर इसको माना जाता है। तो ये वाला प्रश्न कथन अपने आप में गलत हो जाएगा। भाषा अपरिवर्तनशील है, तो ये कथन भी गलत है, क्योंकि भाषा जो है वो परिवर्तनशील होती है। निरंतर हम देखते हैं कि भाषा का जो स्वरूप है वो बदलता रहता है और ये कब बदलती है ऐसा कहना भी असंभव होता है, क्योंकि एक निश्चित समय में नहीं बल्कि धीरे-धीरे बदलती रहती है। और ठीक वैसे ही जैसे हमें ये पता नहीं चलता कि बच्चा किस दिन बड़ा हुआ, ठीक है। तो ये निरंतर प्रक्रिया है, भाषा क्या है आपकी परिवर्तनशील है। तो ये वाला कथन भी क्या है आपका गलत हो जाना चाहिए का कि भाषा अपरिवर्तनशील है। भाषा गैर परंपरागत है, तो ये वाला कथन भी क्या है, ये भी गलत है। भाषा क्या है, परंपरागत है, हम अपने एंसेस्टर से सीख रहे हैं, उन्होंने अपने एंसेस्टर से सीखी थी। ठीक इसी तरीके से आपको ये क्रम देखने को मिलेगा कि हम अपने पूर्वजों से सीखते हैं, उन्होंने अपने पूर्वजों से सीखी, और ये क्रम निरंतरता के साथ चलता रहता है। और वहीं पर हम इसमें धीरे धीरे हम देखते हैं कि रूपांतरण इसमें रूपांतरण नहीं सॉरी उसमें परिवर्तन जो है होता रहता है। लास्ट कथन है यहाँ पर भाषा की संरचना समान होती है। संरचना का मतलब है उसकी बनावट, तो ये कथन भी अपने आप में गलत है, क्योंकि भाषा कभी भी एक समान नहीं होती है, किसी की संरचना अलग होती है, दूसरी भाषा की अलग होती है। जैसे उर्दू आपकी अलग तरीके से लिखी जाती है, हिंदी अलग तरीके से, और रोमन लिपि की जो अंग्रेज़ी है वो अलग तरीके से लिखी जाती है। तो इस आधार पर हम कह सकते हैं कि भाषा क्या है आपकी, उसकी जो संरचना है वो समान नहीं होती है। तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाना था सभी, कि जो भी ये कथन यहाँ पर रखे गए हैं ये सारे के सारे क्या है, असंगत है। तो ये था हमारा पहला प्रश्न। I hope आप सब लोगों को ये अच्छे तरीके से समझ आ गया होगा भाषा की विशेषताएं, कि क्या-क्या प्रमुख विशेषताएं भाषा में होती हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। निर्विवादित रूप से भाषा के कितने परिवारों की प्रमुखता दी जाती है? निर्विवादित रूप से कितने भाषा परिवारों को प्रमुखता दी जाती है, ये प्रश्न दूसरा रखा गया है। देखिए अगर हम निर्विवादित रूप से भाषा परिवारों की बात करें तो यहाँ पर है देखिए आपके जो 18 भाषा परिवार हैं, ठीक है। अब ये 18 भाषा परिवार कौन-कौन से हैं, इनको जानना आपके लिए हालांकि उतना ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। अगर आप इसके बारे में जान सकते हैं तो ठीक है, नहीं है पता तो आप फिर हमारे साथ जुड़ सकते हैं। एंड दूसरी चीज़ यह है कि जो आपके चार जो यहाँ पर विकल्प रखे गए थे, चार देखिए हमारे जो भौगोलिक क्षेत्र हैं, जितने भी भाषा परिवार हैं वो चार भौगोलिक क्षेत्रों के अंतर्गत आते हैं, जिसमें आपका यूरेशिया हो गया, चाहे आपका अमेरिकी भूखंड हो गया, यहाँ से आपको कुछ एक चीज़ें याद रखनी है। तो चार आपके क्या है, भूक्षेत्र हैं या भूखंड हैं या भौगोलिक क्षेत्र भी इनको कहा जाता है, और 18 उसके अंतर्गत भाषा परिवार आते हैं, जिनमें से सबसे बड़ा जो परिवार है वो कौन सा है, वो है आपका भारोपीय परिवार। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है, भारोपीय परिवार के अंतर्गत ही हमारी हिंदी भाषा आती है, ठीक है। तो ये था आपका जिसको हम यूरेशिया भूखंड कहते हैं, यूरेशिया भूखंड के अंतर्गत आती है हमारी भारोपीय परिवार, ठीक है। तो कुल मिला के 18 भाषा परिवार माने जाते हैं निर्विवादित रूप से। हालांकि अलग-अलग विद्वानों ने इनकी संख्या जो है वो अलग-अलग मानी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय आर्य भाषाओं का अंतिम चरण कौन सा है? देखिए भारतीय आर्य भाषाओं का अंतिम चरण यहाँ पर पूछा गया है कि जो हमारी भारतीय आर्य भाषाएं रहीं उनका जो आखिरी चरण था वो कौन सा था। यहाँ देखिए भारोपीय प्रागैतिहासिक, आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं या उत्तराधुनिक आर्य भाषाएं। तो इसका जो आखिरी चरण माना जाता है वो है आपका आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं। तो तीन तरीके से देखिए, प्राचीन भारतीय आर्य भाषाएं, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं और उसके बाद आता है आपका आखिरी आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं। तो यहाँ पर सही उत्तर था इसका विकल्प नंबर तीन। हालांकि कई बार आपको इस तरीके से भी ये प्रश्न पूछा जाता है कि भारतीय आर्य भाषाओं के कितने चरण हैं, तो ये आपने तीन याद रखने हैं, जिसमें आपका प्राचीन आ जाएगा, मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाएं आ जाएंगी और उसके बाद आपका आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं आ जाती हैं। प्राचीन की अगर बात करें तो वहाँ पर आपका वैदिक संस्कृत और लौकिक संस्कृत आ जाती हैं। और बहुत बार ये प्रश्न पूछा जाता है कि प्राचीन भाषा कौन सी रही, प्राचीनतम भाषा जिसको कहा जाता है, तो वह आपकी वैदिक संस्कृत। वैदिक संस्कृत का अगला चरण माना जाता है आपका जो लौकिक संस्कृत का है, वहाँ से पाली, पाली के बाद फिर प्राकृत, फिर अपभ्रंश, तो ये आती है आपकी उसके बीच में आपकी मध्यकालीन भारतीय आर्य भाषाओं के अंतर्गत। और अगली जो आखिरी आती है उसके बाद आधुनिक भारतीय आर्य भाषाएं, तो यहाँ पर आपकी बहुत सारी जो भाषाएं रही हैं उनको हम देखते हैं और हिंदी का हम आविर्भाव यहीं से देखते हैं। सर्वाधिक भाषा परिवार किस भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? अगला जो प्रश्न है देखिए कि सर्वाधिक जो भाषा परिवार है वो किस भौगोलिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं? तो इसका जो सही आंसर है देखिए वो है आपका यूरेशिया। इसके अंतर्गत जो आपके दस भाषा परिवार आते हैं। ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको भी आप सब लोग याद रख लीजिए। हमारी भारोपीय परिवार की जो भाषा है वो इसी में ही आती है। इसके अलावा प्रशांत महासागरीय जो परिवार है इसके अंतर्गत चार आ जाएंगे। अफ्रीका जो परिवार है इसमें भी आपके तीन और अमेरिकी परिवार के अंतर्गत आपके एक आ जाता है। तो ये चीज़ें भी आपने ध्यान रखनी है, हो सकता है इस तरीके से भी आपको प्रश्न पूछा जाए। चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं, कुमारपाल चरित किसकी रचना है? तो ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस तरीके का प्रश्न आपने देखा होगा कि बहुत बार पूछा जाता है परीक्षा में। तो जो भी आपकी आदिकालीन रचनाएं रही हैं वहाँ से आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर इसका जो सही उत्तर है देखिए वो है आपका हेमचंद्र। हेमचंद्र ने जो कुमारपाल चरित लिखा है देखिए, इसके अलावा कुमारपाल के लिए ही एक रचना लिखी है सोमप्रभ सूरी ने, तो वो है कुमारपाल प्रतिबोध के नाम से। ये दोनों रचनाएं बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, इसलिए इस प्रश्न को बहुत बार पूछा जाता है। तो आप इस प्रश्न को सही तरीके से याद रखिए। हेमचंद्र की कुमारपाल चरित होगी और सोमप्रभ सूरी की कुमारपाल प्रतिबोध होगी। वाक्पति राज की प्रसिद्ध रचना का नाम है गौड़बहो और प्रवरसेन की जो रचना रही ये रही सेतुबंध, और सेतुबद्ध जो रचना रही है देखिए, ठीक है। तो ये आपने ध्यान रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। और जो भी यहाँ पर जितनी भी रचनाएं हमने अभी आपको गिनाई ये सब की सब कैसी है, प्राकृत की रचनाएं हैं, प्राकृत, ठीक है। तो इसको भी आपने ध्यान रखना है। सोमप्रभ सूरी, कुमारपाल प्रतिबोध, हेमचंद्र की कुमारपाल चरित, वाक्पति राज की गौड़ बहो जिसमें सात लाख दोहे थे, जिसमें से उन्होंने छः लाख दोहों को जला दिया गया था, जो उन्होंने अपने रक्त से लिखे थे सबके समस्त दोहे, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आपको थोड़ी बहुत याद रखनी है।
नेक्स्ट आता है देखिए, अवहट्ट शब्द का पहला प्रयोग किस ग्रंथ में मिलता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना ये, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिए कि अवहट्ट शब्द का जो पहला प्रयोग मिलता है वो मिलता है आपका वर्ण रत्नाकर में। ठीक है, वर्ण रत्नाकर, तो वर्ण रत्नाकर के रचनाकार कौन रहे? देखिए ये रहे आपके ज्योतिरीश्वर ठाकुर, बहुत ही महत्वपूर्ण रचना है आपकी वर्ण रत्नाकर भी ज्योतिरीश्वर ठाकुर। और इसी रचना में जो चौरासी सिद्ध हुए उनका जिक्र भी इसी रचना में देखने को मिलता है। और ये आपकी आदिकालीन जो गद्य कृतियाँ आती हैं आदिकाल के अंतर्गत, उसमें से एक रचना मानी जाती है। आदिकालीन गद्य रचनाएं ज़्यादा नहीं हैं, वो सब आपको ध्यान रखनी है। एक आपकी वर्ण रत्नाकर आ जाती है, एक आपका उद्यतन सूरी की कुवलयमाला कथा आ जाएगी। तीसरे नंबर पर आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना आती है वो है आपकी राहुल वेल, जिसके रचनाकार कौन है? आपके रोड़ा कवि हैं। वहाँ से भी आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछा जाता है, तो उस वाले प्रश्न को भी आप सब लोग याद रखिए। चौथी जो रचना आती है उक्ति व्यक्ति प्रकरण की, जो पंडित दामोदर शर्मा की रचना है। तो आदिकाल की जो गद्य साहित्य है वहाँ से आपको ये चार रचना याद रखनी है। बहुत बार इनके रचनाकारों के बारे में ही पूछा जाता है। तो यहाँ पर पूछा है अवहट्ट शब्द का पहला प्रयोग किस ग्रंथ में मिलता है, तो ये था आपका वर्ण रत्नाकर, ज्योतिरीश्वर ठाकुर की रचना। अगर हम बात करें देखिए संदेश रासक की, तो संदेश रासक के रचयिता रहे अब्दुल रहमान, जिन्हें अधमान के नाम से भी जाना जाता है। कई जगह अब्दुल रहमान है, कई जगह अब्दुल रहमान इनका नाम बताया गया है। इसका जो अन्य नाम है संदेश रासक का, ये है स्नेह रासक, जिसमें विक्रमपुर की वियोगिनी की कथा बताई गई है। हजारी प्रसाद द्विवेदी इसके जो रचनाकार रहे अब्दुल रहमान, उनको हिंदी का पहला कवि मानते हैं। इस चीज़ को भी आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है संदेश रासक, और इसको पहला धर्मेतर रास ग्रंथ भी कहा जाता है। और गौड़ बहो हमने ऊपर पर ली थी, वाक्पति राज की है, बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, कीर्तिलता विद्यापति की रचना मानी जाती है। तो ये थे आपके पहले के छह प्रश्न। I hope आप लोगों ने इन प्रश्नों को सही तरीके से समझा होगा। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए यहाँ पर, अपभ्रंश का व्यवहार लोकभाषा के अर्थ में किस शताब्दी से किया जाने लगा? तो इस प्रश्न में देखिए क्या लिखा गया है कि आपका जो अपभ्रंश है उसका व्यवहार लोकभाषा के अर्थ में, तो लोकभाषा मतलब जन सामान्य की भाषा के अर्थ में कब से इसका प्रयोग किया जाने लगा है। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर होगा देखिए ये होगा आपका ग्यारहवीं शती। तो ग्यारहवीं शती से आपका क्या होगा, अपभ्रंश भाषा, जो अपभ्रंश का जो है लोकभाषा के अर्थ में इसका प्रयोग किया जाने लगा। सही उत्तर इसका ये वाला हो जाएगा। आरंभ अगर देखा जाए तो यहाँ पर आपका जो कब से आपका छठवीं शताब्दी से ग्यारहवीं शती तक का, ठीक है। तो इसको आपने ध्यान रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी, ग्यारहवीं शती में इसका लोक व्यवहार, लोक भाषा के अर्थ में इसका प्रयोग किया गया। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, अपभ्रंश में राम काव्य के प्रथम कवि कौन हैं? अपभ्रंश में देखिए राम काव्य की बात कर रहा है कि इसके प्रथम कवि कौन रहे हैं, तो इसका जो सही उत्तर होगा वो होगा आपका स्वयंभू। स्वयंभू ने राम काव्य से संबंधित जो महत्वपूर्ण कृति लिखी थी कि पौमचर्यु। पौमचर्यु मोस्ट इंपॉर्टेंट इनकी रचना है। हालांकि जो इनसे अधूरी छूट गई थी इसको इनके पुत्र जो है त्रिभुवन ने पूरा किया था, ये चीज़ भी आपने ध्यान रखना है। और अपभ्रंश में राम काव्य के साथ साथ कृष्ण काव्य के भी प्रथम कवि कौन माने जाते हैं? स्वयंभू को ही माना जाता है कृष्ण काव्य परंपरा का प्रथम कवि। ये चीज़ भी आपने थोड़ी सी ध्यान रखनी है। हो सकता है इसके बारे में भी आपको प्रश्न पूछा जाए। अपभ्रंश की बात करें तो पुष्पदंत दूसरा महत्वपूर्ण नाम आता है। इनकी भी चर्यु शीर्षक से उन्होंने बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रचनाएं रची हैं। कई बार आपको इस तरीके से प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो चर्यु है प्रत्येक रचना में, देखिए अपभ्रंश काव्य में जैसे रिठनेमी चर्यु आ गया, जैसे नय कुमार चर्यु आ गया, इसमें जो चर्यु शब्द है वो किसके लिए जोड़ा गया है? तो ये चरित काव्य के लिए, मतलब चरित्र चित्रण के लिए जोड़ा गया है। तो हो सकता है आपको इस तरीके से भी पूछा जाए कि इसका अर्थ क्या है, तो इसका मतलब है चरित। तो इस चीज़ को भी आप ध्यान रखिए। यहाँ पर जो सही उत्तर होगा देखिए वो होगा स्वयंभू अपभ्रंश राम काव्य में प्रथम कवि। नेक्स्ट है देखिए, अपभ्रंश का सबसे लोकप्रिय छंद कौन सा है? तो ये बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। देखिए अपभ्रंश का सबसे लोकप्रिय छंद, वैसे हम सब लोग जानते हैं दोहा, कई जगह इसको शब्द दिया गया है दूहा, ठीक है। हालांकि अपभ्रंश में आपके तीन बंद महत्वपूर्ण रहे, जिसमें दोहा, फिर आपका दूसरा आ जाता है पदड़िया एंड तीसरा आपका गेय पद। तो ये चीज़ भी आपको ध्यान रखनी है। अपभ्रंश में ये तीन प्रमुख रहे। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखिए, ये कई बार पूछा जाता है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि जैसे अपभ्रंश में दोहा या दूहा कहने से एक इस तरीके की इनकी एक पंक्ति है, उसको आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये आपका अपभ्रंश काव्य में कि इसका लोकप्रिय छंद रहा आपका दोहा छंद। अपभ्रंश का भवभूति किसे कहा जाता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना, अपभ्रंश का भवभूति किसे कहा जाता है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। यहाँ पर एक भवभूति है, एक वाल्मीकि रहे, तो ये चीज़ आपको थोड़ी थोड़ी याद रखनी है। अगर भवभूति की बात की जाए तो ये कहा गया है पुष्पदंत को, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। एंड स्वयंभू को क्या कहा जाता है? वाल्मीकि कहा जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, है ना। और ये किसने कहा है ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, हिंदी की प्रथम रचना किसे माना जाता है? अगला प्रश्न जो है हिंदी की प्रथम रचना, तो देखिए इसका जो सही आंसर क्या होना चाहिए था? पौमचर्यु नहीं, ये तो राम काव्य की थी अपभ्रंश काव्य में। महापुराण तिरसठी महापुराण पुरुष गुणालंकार जो आपकी पुष्पदंत की रचना है, तो ये भी पहली रचना नहीं मानी जाती। खालिकवारी अमीर खुसरो की है, भविष्य कहा धनबाल की है, तो इसको भी नहीं माना जाता है। तो हिंदी की जो प्रथम रचना है देखिए इसमें आ जाएगा इनमें से कोई नहीं। पहली जो रचना मानी जाती है वो मानी जाती है धनपाल की कौन सी रचना है वो देवसेन की श्रावकाचार, ठीक है। तो उसको आपने ध्यान रखना है, हिंदी की पहली रचना है ना। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला भी। हालांकि अलग अलग विद्वानों ने अलग अलग माना है। अगर सर्वमान्य मत की बात की जाए देखिए तो यहाँ पर नौ सौ तैंतीस ईस्वी में श्रावकाचार जिसमें जिसकी रचना हुई थी, उस रचना को याद रखिए। डॉक्टर नगेंद्र ने उनको माना था, हालांकि बाद में सर्वमान्य मत भी यही हुआ। अगर यहाँ पर आपको पूछा होता कि हिंदी का जो प्रथम कवि किसको माना जाता है, तब आपका उत्तर हो जाता है सरप्पा, जो सर्वमान्य मत है। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। नेक्स्ट प्रश्न देखिए, हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रस्थान बिंदु किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये देखना ये भी कि हिंदी साहित्य के इतिहास का प्रस्थान बिंदु किसे कहा जाता है? ये है शिव सिंह सरोज। शिव सिंह सेंगर की जो कृति रही देखिए, और हिंदी भाषा में जो लिखित क्या माना जाता है, इसको प्रसिद्ध ग्रंथ माना जाता है। हालांकि पहला जो रहा वो भाषा काव्य संग्रह महेश दत्त शुक्ल का रहा, लेकिन हिंदी साहित्य का अगर साहित्य के इतिहास का प्रस्थान बिंदु किसी रचना को कहा जाता है तो वो है शिव सिंह सरोज। इस वाले प्रश्न को भी आप जरूर याद रखिए। अगर यहाँ पर इस्तवार द ल लिटरेचर एंदु हिंदुस्तानी है तो यहाँ से आपको ये याद रखना है कि ये प्रथम जो प्रयास किया गया था इस रचना के जरिए किसने, गार्सा तासी ने साहित्य इतिहास लेखन का फ्रेंच भाषा में लिखित ये पहला ग्रंथ रहा है। इसका अनुवाद किसने किया है ये प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है, वो मुझे आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। Modern vernacular literature of Hindustan ये आपका किसका है? ये जॉर्ज ग्रियर्सन की प्रमुख कृति रही है साहित्य इतिहास संबंधी। हिंदी साहित्य का इतिहास तो आप सब लोग जानते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का ये ग्रंथ है। नेक्स्ट प्रश्न है यहाँ पर देखिए, आदिकाल को अत्यंत विरोधी एवं व्याघातों का काल किसने कहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट अगला ये वाला प्रश्न भी है, यहाँ से आपने ये ध्यान रखना है, अत्यंत विरोधी और व्याघातों का काल इसको किसने कहा है आदिकाल को? तो ये कहा है हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है, मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना ये वाला भी। आदिकाल के नामकरण से रिलेटेड प्रश्न आपको बहुत ज़्यादा बनते हैं, क्योंकि जो नामकरण की दृष्टि से अगर बहुत ही ज़्यादा विवादित जो कोई काल रहा है तो वो आपका आदिकाल है। बहुत सारे राइटर्स जितने भी साहित्य इतिहासकार रहे हैं अलग अलग नामों से इसको अभिहित करने की कोशिश की है। यहाँ पर अगर हम शुक्ल की बात करें तो इन्होंने इसको अपभ्रंश काल नाम से अभिहित किया है। डॉक्टर बच्चन सॉरी शुक्ल ने इसको वीरगाथा काल कहा है और जो डॉक्टर बच्चन सिंह है इन्होंने इसको अपभ्रंश काल कहा है। ये चीज़ आपने ध्यान रखना है। शुक्ल ने इसको क्या नाम दिया? वीरगाथा काल नाम दिया हुआ है। और बच्चन सिंह इसको अपभ्रंश काल कहते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हालांकि इसको आदिकाल नाम ही दिया है। ये प्रश्न आपको बहुत ही बार पूछा जाता है कि आदिकाल को यह नामकरण किसने किया, तो ये हजारी प्रसाद द्विवेदी ने किया। लेकिन साथ ही साथ हजारी प्रसाद द्विवेदी ये भी कहते हैं कि ये जो काल रहा है ये अत्यंत विरोधी और व्याघातों का काल रहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट कथन है देखना, इसको आपने ध्यान रखना है। जबकि राहुल सांकृत्यायन इसको सिद्ध सामंत काल कहते हैं। इंपॉर्टेंट है, सिद्धों की बात जब भी आएगी तो राहुल सांकृत्यायन का जिक्र आपने ज़रूर करना है कि राहुल सांकृत्यायन ये सरप्पा को ही क्या मानते हैं, पहला कवि मानते हैं हिंदी का, और यही सर्वमान्य मत बाद में बना है। इस चीज़ को भी आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट रचना है देखना आपकी जो सिद्ध साहित्य के अंतर्गत राहुल सांकृत्यायन मानते हैं किसको, आपके सरप्पा को मानते हैं हिंदी का पहला कवि, ठीक है। और सिद्ध सामंत काल इन्होंने इतिहास कहा है आदिकाल को, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। थोड़ा सा ये वाला प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है इस तरीके से। सिद्धों की भाषा को संधा भाषा किसने कहा है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न अगला यहाँ पर है देखिए, मुनिदत्त और अद्वय वज्र, या फिर केवल ए ने या फिर दोनों ने, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा इन दोनों ने ही सिद्धों की भाषा को क्या कहा है, संधा भाषा कहा है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये वाला भी, इसको भी आप ध्यान रखिए। मुनिदत्त और अद्वय वज्र दोनों ने ही इसको क्या कहा है, संधा भाषा कहा है। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, बारहमासा सबसे पहले किस ग्रंथ में मिलता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बारहमासा। तो अगर हम बात करें जितनी भी यहाँ पर रासो साहित्य रचा गया है, देखिए रासो साहित्य से आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछा जाता है, खासकर आपका जो पृथ्वीराज रासो है उससे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं, उनको भी आप एक बार ज़रूर देखिए, बहुत ही महत्वपूर्ण है रासो साहित्य आपका। यहाँ पर बारहमासा पूछा गया है, बारहमासा का मतलब होता है पूरे वर्ष भर की जो भी एक्टिविटीज़ हैं उनको किस में बताया गया है, किस रचना में। तो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये, देखिए ये आपका बीसलदेव रासो, बीसलदेव रासो में ही सबसे पहले क्या मिलता है, बारहमासा का वर्णन मिलता है। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि जो बीसलदेव रासो रही है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल इसको हिंदी काव्य में जो वीर गीत परंपरा का क्या मानता है, इसको प्रथम ग्रंथ मानते हैं। मोस्ट इंपॉर्टेंट है देखिए बीसलदेव रासो, नरपति नालह इसके क्या हैं, रचनाकार माने जाते हैं। ठीक है, तो उसको आपने ध्यान रखना है। परमाल रासो, इसका अन्य नाम क्या है आपका, आलाखंड। ठीक है, जगनी की ये प्रसिद्ध रचना है, इससे रिलेटेड प्रश्न भी पूछा जाता है। और आलाखंड कहे जाने पर जो आला है एक तरीके का जो आपका क्या रहा, वो लोकगीत रहा है ना, जो उत्तर प्रदेश में वर्षा ऋतु में गाया जाता है। यहाँ से ये वाला प्रश्न भी बनता है। साथ ही साथ परमाल रासो से आपको एक और प्रश्न पूछता है कि आला उदल नामक दो सरदारों की वीरता का वर्णन किस रचना में मिलता है, तो वो इसी परमाल रासो या आलाखंड में मिलता है। खुमान रासो दलपति विजय की रचना है, ये पहला जो ग्रंथ माना जाता है रासो साहित्य के अंतर्गत आने वाला। ठीक है, फिर संदेश रासक अब्दुल रहमान पहला धर्मेतर रास ग्रंथ है, इसको भी आपने ध्यान रखना है। हालांकि इसके बारे में हम पहले ही पता कर चुके हैं इसके बारे में जो जो चीज़ें थी, और इसका जो समय है बारहवीं शती का अंत और तेरहवीं शती का आरंभ, ये चीज़ आपने थोड़ी सी इसके बारे में ध्यान रखनी है। आई होप आपको जितने भी प्रश्न अभी तक हमने डिस्कस किए हैं उनसे रिलेटेड कोई भी डाउट वगैरह नहीं है। अगर आपको लगता है कि कुछ एक प्रश्न गलत हुए हैं या कुछ एक प्रश्नों में सही तरीके से नहीं बता पाया हूं आपको, तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर मुझे वो चीज़ भी बता सकते हैं। अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कॉन्टेंट हमेशा लाते रहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाथ साहित्य सिद्ध साहित्य का विकसित रूप है, यह कथन किसने दिया है? देखिए इसका जो सही उत्तर होगा नाथ साहित्य सिद्ध साहित्य का। देखिए सिद्धों और नाथों की बात की गई है तो यहाँ पर आपने थोड़ा सा ध्यान रखना था। शुक्ल, हालांकि हो सकता है आप बहुत बार शुक्ल की ओर जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो इसका सही आंसर था वो राहुल सांकृत्यायन हो जाएगा, क्योंकि राहुल सांकृत्यायन मैक्सिमम जो इन्होंने काम है किया है देखिए वो सिद्ध साहित्य के ऊपर रहा है। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी था। ये कथन किसका है? आ, ये है राहुल सांकृत्यायन का कथन। ठीक है, और राहुल सांकृत्यायन ने कौन सा हिंदी साहित्य इतिहास का ग्रंथ लिखा, ये मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर आप बता सकते हैं, क्योंकि हिंदी साहित्य इतिहास ग्रंथ से रिलेटेड प्रश्न जरूर पूछा जाता है, तो उसको आपने ध्यान रखना है।
नाथ साहित्य सिद्ध साहित्य का विकसित रूप, और नाथ साहित्य आपका वहीं से निकला है जहां से आपका सिद्ध साहित्य निकला है, मतलब बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा से। इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना, ये ये भी आपने ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से ही हिंदी साहित्य का आविर्भाव माना जा सकता है, यह कथन किस आलोचक का है? हालांकि कथन से रिलेटेड प्रश्न आपको LT Commission में बहुत कम पूछे जाते हैं, लेकिन फिर भी आपको इस तरीके के प्रश्नों के लिए याद रहने की ज़रूरत है, याद रखने की ज़रूरत है इन प्रश्नों को भी, क्योंकि कई बार ये मोस्ट इंपॉर्टेंट जो पंक्तियां हैं ये आपको पूछी जाती हैं। तो यहाँ पर इसका जो सही आंसर हो जाएगा, देखिए प्राकृत की अंतिम अपभ्रंश अवस्था से है ना हिंदी साहित्य का आविर्भाव, तो ये किसने माना है? ये माना है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने हिंदी साहित्य के इतिहास ग्रंथ में। मोस्ट इंपॉर्टेंट पंक्ति है ये इनकी। जब भी आप हिंदी साहित्य का इतिहास देखते हैं तो इनके चैप्टर में पहली बात, पहली पंक्ति ही आपको यही मिलेगी। ठीक है, नेक्स्ट आता है देखिए आदिनाथ को बाद के संतों ने क्या माना है। आदिनाथ जिनको हम ऋषभ देव के नाम से जानते हैं, ये आपने ध्यान रखना है, ऋषभ देव जो जैन तीर्थकरों में आपके पहले तीर्थकर रहे हैं। बाद के संतों ने इनको माना है शिव। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखिए नाथ साहित्य से रिलेटेड ये वाला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आपने ध्यान रखना है। शिव के नाम से इनको बाद के संतों ने माना है। तो नाथ साहित्य भी बहुत महत्वपूर्ण है, इसको आप ध्यान रखिए। हो सकता है आदिनाथ का आपको वास्तविक नाम पूछा जाए तो वो है आपका ऋषभदेव, इसको भी याद रख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, यह पूरा ग्रंथ जाली है, पृथ्वीराज रासो के संबंध में यह किसका कथन है? देखिए या तो आपको सीधा सा ऐसे ही प्रश्न पूछा जा सकता था कि यह ग्रंथ जाली है, यह किसके संबंध में कहा गया है, मतलब यहाँ पर यह जो शब्द हुआ है वो किस के किस ग्रंथ के लिए प्रयुक्त हुआ है। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाना था पृथ्वीराज रासो। मतलब प्रश्न से ही आपने प्रश्न बनाने की कोशिश करनी है, इस तरीके से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। फिर दूसरी चीज़ आती है, यह पूरा ग्रंथ जाली है, पृथ्वीराज रासो के संबंध में यह कथन किसका है, जो आपको प्रश्न भी रखा गया है। तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है और इसी कथन के चलते इन्होंने ये माना कि आपका जो पृथ्वीराज रासो है ये क्या है, अप्रमाणिक रचना है। लेकिन दूसरी तरफ जो आपके हजारी, जो आपके आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं वो ये कहते हैं कि जो पृथ्वीराज रासो है वो पहला प्रमाणिक, सॉरी जो आपका महाकाव्य इसको ये मानते हैं, लेकिन दूसरी तरफ ही इसको अप्रमाणिक घोषित कर देते हैं, इसको वो जाली मानते हैं। ठीक है, तो इस आधार पर शुक्ल को आलोचना का सामना करना पड़ा। हजारी प्रसाद द्विवेदी इस बात को मानते हुए कहते हैं कि अपने आप में जिस ग्रंथ को वो कह रहे हैं, जिसके आधार पर इन्होंने नामकरण भी किया कि वीरगाथा काल है, वो खुद उसको अप्रमाणिक मानते हैं, तो इसको नहीं ठहराया जा सकता कि इसका नाम जो है वीरगाथा काल होना चाहिए। ये इंपॉर्टेंट कथन है देखना शुक्ल का। भले ही ये महाकवि चंद्रबरदाई को मानते हो, पहला महाकाव्य जो है पृथ्वीराज रासो को मानता हो, लेकिन प्रमाणिकता की जब बात आएगी तो ये इसको अप्रमाणिक घोषित कर देते हैं। ये वाला कथन किसका है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल का है। ठीक है, इसको भी आपने ध्यान रखना है।
नेक्स्ट प्रश्न आता है देखिए, श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि कौन हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न ये भी है, श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि, तो ये कहा जाता है देखिए विद्यापति को। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। विद्यापति और अमीर खुसरो दो ऐसे नाम हैं जो आपको आदिकाल से याद रखने हैं। कई बार आपको ऐसे ही प्रश्न पूछा जा सकता है। विद्यापति और जो आपके खुसरो है उनको शुक्ल ने हिंदी साहित्य इतिहास के आदिकाल में किसके अंतर्गत रखा है, तो आपने ये याद रखने हैं कि यहाँ पर इन्होंने इनको जो आपके फुटकल कवि आते हैं उनमें इनको स्थान दिया है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। श्रृंगार रस के सिद्धवाक कवि ये विद्यापति को कहा जाता है, किसने कहा है? ये आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है। इस प्रश्न को भी आपको पूछा जा सकता है। फिर यहाँ से आपने एक और चीज़ देखी होगी कि बहुत सारे लोग जो विद्यापति हैं उनको कुछ श्रृंगारी मानते हैं, कुछ भक्त मानते हैं, कुछ रहस्यवादी कवि मानते हैं। तो ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है कि कौन कौन से इसको श्रृंगारी कवि मानते हैं, कौन से इसको आप रहस्यवादी मानते हैं और कौन सा भक्त कवि मानते हैं। भले ही जो आपके हजारी प्रसाद द्विवेदी रहे, इन्होंने इसको क्या माना, इन्होंने विद्यापति को भले ही भक्त कवि माना हो, लेकिन साथ ही साथ ये क्या कहते हैं, ये श्रृंगार रस के भी सिद्ध वाक कवि हैं। ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, अमीर खुसरो से रखा गया, खुसरो की उपाधियों के संबंध में गलत युगम आपने बताना है कि कौन सा युगम इसमें से गलत है। तो यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि तोता ए हिंद अलाउद्दीन खिलजी व स्वयं इन्होंने खुद को उपाधि दी थी। तो बिल्कुल सही बात है कि तोता ए हिंद अलाउद्दीन खिलजी और स्वयं ने इन्होंने उपाधि दी थी। महाकवि ईश्वरी प्रसाद या फिर कवियों का राजकुमार, ये ईश्वरी प्रसाद ने दिया है, ये वाला ये वाले जो युगम है ये भी सही है। फिर है अवधि का प्रथम कवि, तो डॉक्टर रामकुमार वर्मा, मोस्ट इंपॉर्टेंट, सही बात है। और इस आधार पर हम कहेंगे कि सभी क्या है यहाँ पर सही हैं, लास्ट वाला इसमें नहीं होगा। विकल्प नंबर डी क्या हो जाएगा, सही उत्तर हो जाएगा। अमीर खुसरो से रिलेटेड आपको बहुत सारे और भी प्रश्न बनते हैं। एक तो इनके सामान्य परिचय से ही बहुत बार पूछा जाता है कि इनका पूरा नाम क्या था या इनका जो वास्तविक नाम क्या था, तो वहाँ पर याद रखना है कि इनका जो पूरा नाम था देखिए अबुल हसन। तो यहाँ पर बहुत सारे लोग क्या कर देते हैं, अब्दुल कर देते हैं, उसको आपने ठीक रखना है अबुल यमीनुद्दीन, इस तरीके से आपको ये ध्यान रखना है यमीनुद्दीन। तो इसको भी आप थोड़ा सा याद रखें, हो सकता है ये चीज़ भी आपको पूछा जाए कि अमीर खुसरो का पूरा नाम क्या है, अबुल हसन यमीनुद्दीन खुसरो, है ना। इनके गुरु का नाम निज़ामुद्दीन औलिया, वहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जाता है। तो आई होप आप ट्वेंटी फर्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा इसको अच्छी तरीके से समझ गए होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, पा शब्द किसने अपने नाम के पीछे जोड़ा था? ये बहुत ही सिंपल सा प्रश्न था, आप सब लोग जानते हैं। जैसे आपका सिद्ध रहे, उन्होंने अपने नाम के पीछे क्या लगाते थे, वो पा जोड़ते थे और ये आदर सूचक एक शब्द माना जाता है। इस तरीके से भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है कि जो पा शब्द है वो कैसा है आपका, आदरबोधक है या कुछ अन्य है। तो यहाँ पर सिद्धों ने अपने नाम के पीछे क्या जोड़ा था, पा शब्द जोड़ा था। जैसे सरप्पा, डोम्भिप्पा, इस तरीके के जो नाम आते हैं वो आपने याद रखना है। हो सकता है ये चीज़ भी आपको थोड़ी बहुत पूछी जाए, तो इसके बारे में भी आपने थोड़ा ध्यान रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है देखिए, उकार बहुला बोली नहीं है। तो देखिए बोली जो आपकी 18 बोलियों का मिश्रण माना जाता है हिंदी को, वहाँ से आपको डेफिनेटली प्रश्न पूछा जाता है। यहाँ पर प्रश्न है आकार बहुला, ओकार बहुला से रखा गया प्रश्न। तो ये जो बहुल ओकार है, ओकार का मतलब हुआ लास्ट में जो ओ की ध्वनि आ रही है, ओ की आवाज़ आ रही है किसी भी शब्द को बोलते वक्त किसी भी भाषा में ज़्यादातर, तो उसको हम ओकार बहुला मानते हैं। तो यहाँ पर जो ओकार बहुला है देखिए वो कौन कौन सी हैं, ब्रजभाषा, गढ़वाली और आपकी जो मालवी है, ये तीनों क्या रही है, ओकार बहुला रही है। और कौरवी जो मानी जाती है ये मानी जाती है आपकी आकार बहुला। तो इसमें क्या होता है, इसमें लास्ट में आपके जो खड़ी पाई लगती है, बोला, खाया, सोया, गया, है ना, तो लास्ट में क्या आ रही है, आ की मात्रा आ रही है। तो इस आधार पर हम इसको मानते हैं ये क्या है आपकी आकार बहुला भाषा, सॉरी बोली है। ठीक है, यहाँ से भी आपको प्रश्न पूछा जाता है। तो इस वाले प्रश्न को भी आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। ये प्रश्न नंबर तेईसवां की उकार बहुला क्या है। नेक्स्ट है देखिए यहाँ पर भक्ति साहित्य में उपनिषद, गीता, ब्रह्मसूत्र को क्या कहा गया है। यहाँ से लास्ट टाइम आपको ये प्रश्न पूछा गया था, शायद इसी तरीके से एक प्रश्न रखा गया था। तो ये भक्ति साहित्य में क्या कहा जाता है, इनको प्रस्थान त्रयी कहा जाता है। और प्रस्थान त्रयी से I think last time हमने एक प्रश्नोत्तरी की थी, उसमें भी ये प्रश्न आया था। तो वहाँ पर प्रस्थान चतुष्टय की बात कही थी, तो भगवत महापुराण इसमें एक और चीज़ जोड़ी गई थी। तो यहाँ पर जो ये प्रस्थान चतुष्टय उसके जरिए इसको बनाया गया था, उपनिषद, गीता, ब्रह्मसूत्र और भागवत महापुराण। ठीक है, तो ये चीज़ आपने ध्यान रखनी थी। इसका उत्तर क्या हो जाएगा, प्रस्थान त्रयी। अगला जो प्रश्न है देखिए, श्वेताश्वतर उपनिषद में भक्ति के किस रूप का उल्लेख मिलता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए जब भी हम भक्ति काल के बारे में पढ़ते हैं सबसे पहला जो प्रश्न बनता है वो यही बनता है कि जो आपका भक्ति रहा, भक्ति शब्द का जो ये माना जाता है कि कहाँ पर इसका उल्लेख मिलता है, तो सबसे पहले मिलता है श्वेताश्वतर उपनिषद में। ये चीज़ भी आपने ध्यान रखनी है कि भक्ति शब्द का प्रथम उल्लेख किसमें मिलता है, श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है। ये प्रश्न मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पर पूछा यह गया है कि जो आपका ये वाला प्रश्न है, ये जो श्वेताश्वतर उपनिषद में भक्ति के किस रूप का उल्लेख मिलता है, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, निर्गुण भक्ति हो जाएगा। कि निर्गुण भक्ति का जो उल्लेख है वो सबसे पहले पहल कहाँ पर मिलता है? श्वेताश्वतर उपनिषद में मिलता है। अगर हम सगुण भक्ति की बात करें तो सगुण भक्ति जो आपकी आलवार संतों में देखने को मिलती है। तो ये चीज़ आपने थोड़ी सी याद रखनी है। I hope इन 25 प्रश्नों से आपने लगभग 50 और प्रश्न सीखे होंगे आज। अगर आपको प्रयास अच्छा लगा है दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के बीच में और ज़्यादा से ज़्यादा इसको फैलाइए, ताकि जो भी स्टूडेंट, जो भी आपका दोस्त, भाई बहन LT Commission की तैयारियां कर रहे हैं उनके लिए और भी ज़्यादा आसानी हो जाए। आगे के 25 क्वेश्चन को हम अगले लेक्चर में डिस्कस करेंगे। फिलहाल आज के लिए इतना ही, तो जल्द मिलेंगे इसके अगले भाग के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया।